आप सबको स्वागत है आज हम 22 ए प्रक्री श्रवतान में पहुचे हैं देखाये तु कहा जाता है जादतर western world में कि astral travel मलों कि शरीर से parade travel करना है जो कि हम कहते हैं जादतर की औरा travel करती है तो वेदेश में या अगर आपके western world में Soul को मानते हैं लेकिन Soul को जानते नहीं है ये भी नहीं जानते हैं कि Soul है जो कि Astral travel करती है Soul के अंदर ही मन है बुद्धी है और Soul ही अपने संकल्पों से एक औरा create करती है अपने आज़बाजो और वो औरा जो है वो संकल्पों के बिना काई भी move नहीं कर सकती अगर आपसंकल बेहत के हैं सब के भले के हैं तो आपकी औरा और बेहत की होतीजाएगी आपकी औरा में प्रेम है शाझती यह खुशी तो वो फैलते जाएगा लिक्शन अगर आपकी औरा में एक रोध है अहंकार है ग्रना ईरशा नफरत है तो फुर वो कम होती जाएगी और आपके अंदर बिमारियां भी आ सकती है तब ही योगी एसल ट्रावल करते हैं ताकि वो स्वस्थ भी रहे मन से भी और तन से भी तो देखें आज इसके बारे में हम जाने की यो दो कंडिशन्स कौन सी है जो कि बहुत जरूरी है योग विद्या के लिए और योग की शक्ती को प्राप्त करने के लिए परमात्मा कहते हैं बुद्धी रूपी विमान विमान तो हम देखते हैं फिसिकल लेकिन बुद्धी को भी परमात्मा ने विमान का है आप सोची आप 1 second में दारजलिंग आसकते हैं, एक सेकंड में आप बैंगलूर जा सकते हैं, एक सेकंड में आप लॉंटन पहुन सकते हैं, provided आपने इन ज़ाओं को देखा हो, उसी तरीके से हम परमधाम को जब देख लेते हैं, तीन दुनियाओं में से, अभी हम तीसरे world में हैं, इसके उपर एक और second world है, उसके उपर एक first world है, जहां से हम आए हैं नीचे, तो जब ये तीन दुनियाओं को आप पहचान लेते हैं, जो कि आप ब्रह्म को वाईज में जिब seven day course करते हैं, तो second day में आपको पतल लाता है, कि हम आचली तीन तो फिर आप समझते हैं, कि ठीक है, मेरा ये physical world जो है, उससे भी important और भी दूसरे world है, जहां पर मैं ट्रावल कर सकती हूँ आत्मा, संकल्पों के दौरा, thoughts की थूँ, तो इसलिए परमात्मा कहते हैं, बुद्धी रूपी विमान दौरा, second में, कि तर टाइम में, second में, जो करने वाले सहज योगी भव, easy योगी, बाप दादा, बाप होगे परमात्मा, दादा होगे अडम, बच्चों को निमंत्रन देते हैं, कहां पर, second world में, कि बच्चे संकल्प का switch on करो, और वतन में पहुँचकर सूरे की किरने लो, सूरे होगे परमात्मा, भागवान को भी स आडम, शीतलता, और ये शीतलता किसने दी, सूरे ने दी, पिकनिक भी करो, और खेल कूद भी करो, बना कि आप वहाँ पर जा करके, परमात्मा पिता, और उनके पहले बच्चे, और बाकी जितने भी फुरिष्टे आत्मा हैं, उनके साथ में, आप बाचीत कर सकते हो, संकल रुपी विमान में, डबल रिफाइन पेट्रोल की आवशक्ता है, अब जो रॉकेट होता है, उसके अंदर भी क्या करते हैं, रिफाइन डालते हैं, पेट्रोल, ये फिजिकल वाला जो हम देखते हैं, पेट्रोल, गाड़ी वाला वो नहीं, अलग होता है इसका, रॉकेट नहीं रह सकते हैं वो ऐसे घ्राविटी क्या करती है रो्राकेट को घ्री ऑसे हैं तो फिर वह बाते हम आ Самパist इसलिए परमात्मा कहते हैं डबल रिफाइन अर्थात एक निराकारी निश्चे का नशा कि मैं आत्मा हूं मैं फिजिकल नहीं तो मुझे इस फिजिकल चीजों से मुझे कुछ सुक्षान्ति प्रेम आनद खुशी लेने की जुरूत नहीं है वही तो कारण है लोग बढ़ने बाप का बच्चा हूं किसका परमात्मा पिता जो की निराकार है दूसरा साकार रूप में सर्व संबंद का नशा अब इस दुनिया के जो हमारे संबंद है वो हमें दुख ना दे पाए उसके लिए हमारे संबंद कहां जुड़े होने चीए परमात्मा से परमात्मा से सुक कौन सा? एक बहन का सुक, एक भाई का सुक, एक स्पाउस का, हस्बन का, वाइफ का सुक, वो सब कुछ परमात्मा से ही इच्छा रखे, सुक्षम में, स्थूल मने, कि परमात्मा ही किसी को निमत बना करके मुझे सुकी रखेंगे, खुश रखेंगे, शान्त रखेंगे, लेक की साधवाम us Scripture भी उफ with तो फिर हम भार बार नीचे गरेंगे जी तरह讲 किसी ने मारी कोई क्राइब यह नीचे सब्गाल से किसीने कोई चीज की छप ऊरती करी नीचे कर गया、 सब्गूर्द है किसीने पूछानों ओर नेकी नीचे कर गया है कौनसी आत्मा की बूभधी रूपी फ्लाइट इसलिये परमात्मा कहते हैं सारे संबन्द मेरे से रखो सारे संबन्धों की एक्षाई मेरे से रखो और किसी उसरे न रखो इसका मलग किसी से गरणाnica नफ़त निकल नहीं है इसका लिए नहीं होता है, उनसे अपना तोड़ने बाना है, लेकिन वो एक आत्मा समझ करके, कल्यूप में है, उनके इंदर एनरजी नहीं है कि वो में कोई इतना दे पाएं, ये समझ करके हमें आगे बढ़ते रहना है, तो कौन दे पाएगा, कल्यूप में सिर्फ एक ही आत और तीनों लोकों का सैर भी करते रहेंगे, इजी योगी बन जाएंगे हम, तो पहला क्या हुआ, सबसे पहला, मैं आत्मा हूँ, निरकार, मेरे पिता परमात्मा भी निरकार है, सेकंड चीज क्या हुए, मेरे सारे समझ एक परमात्मा से, और किसी से नहीं, मुझे कोई च् अफर से कहती है, कुछ आत्मा होती है, जो कि दुखियों का कहती है, दुखियों का रहनी कहना है, ये सत्य है, कि हमारा सारा समझ परमात्मा से होना चीए, लेकिन हमने ही वो सारे समझ और उसे जोड़ दिये है, कि अपनी कमजोरी, कमी के कारण, इस कारण से हमारे अंदर ही